फ्रेंड्स, हाजिर हूँ मैं हमेशा की तरह एक नए वीडियो के साथ में। फ्रेंड्स, अगर आप किसी पावर आटा चक्की या किसी भी प्लांट की जो हमारी पुली होती हैं, चाहे वो बेल्ट वाली हो, पटे वाली हो, दो पुली हो, चार पुली हो, छः पुली हो, तो उनके चक्कर कैसे सेट करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि ट्रैक्टर पे, जनरेटर पे लोग पुली लगाते हैं और कंफ्यूज रहते हैं कि भाई इनके चक्कर कैसे सेट होंगे। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो इसी के ऊपर आधारित है। तो फ्रेंड्स, हम एक डेमो के रूप में आपको समझाने की कोशिश करते हैं, शायद अगर आपको समझ में आए तो फ्रेंड्स प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। चलिए हम आगे आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये सामने एक हमने डेमो बनाया है टेम्परेरी, आपको सिर्फ समझाने के लिए। तो फ़िलहाल हम ये दो पुली मान लेते हैं और दो पुलियों का बता रहे हैं। अभी हम चार का भी बताने वाले हैं आगे, लेकिन फ़िलहाल हम दो का ही बता रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इसको पूरा समझने के लिए मान लीजिए ये छोटी पुली है। अगर मान लीजिए कि हमारी एक मोटर है और वो कितने की है, 1440 चक्कर की है, सपोज़ करें 1440 चक्कर, ठीक है फ्रेंड्स। तो 1440 चक्कर की एक हमारी मोटर है। अब हमने उस पर एक पुली लगाई हुई है 6 इंच की, जैसा कि हमने दिखा रहे हैं कि 6 इंच की ये पुली है। तो अब हमें इसके लिए क्या करना होगा, हमें इसको 6 से 1440 को मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करते ही हम एक डेमो के रूप में एक इसमें कैलकुलेटर पर कर देते हैं एक मिनट के लिए। तो ये 1440 हो गए गुणा, इसमें हम जो मल्टीप्लाई है वो कर देते हैं 6 इंच से, तो ये आ गया इसका आंसर। मान लेते हैं 1440 मल्टीप्लाई 6, तो ये आ गया चौदह सॉरी आठ आठ सिक्स फोर। ये इसका आप समझ लीजिए ध्यान से। तो ये अगर हम इसको, हमारी मोटर 1440 की है, 6 इंच की पुली है, तो हम इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा 8640 इसका आंसर आ जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब हमको इस, इसके चक्कर निकालने हैं कि भाई ये इतना घूमेगी तो इसके चक्कर कितने होंगे, ठीक है। इसके लिए हमें क्या करना होगा कि अब हम इसको ये 8640 जो है, छियासी सौ चालीस, इसको अब हम कर देंगे डिवाइड, यानी कि भाग कर देंगे 14 से। तो ये आंसर आएगा, मान लीजिए ये हम भाग करते हैं छियासी चालीस को चौदह से, यहाँ हमें भाग करनी होगी, यानी कि डिवाइड करना होगा इसको। तो इसका आंसर आएगा लगभग 617, यानी कि ये अगर 1440 चक्कर पे ये चल रही है तो इसका 617 आंसर आएगा। अब आप आसानी से समझ गए होंगे, हमने फ़िलहाल दो पुलियों का बताया, अब हम चार पुलियों का बताते हैं। आइए देखते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं डेमो में, ये चार पुली हैं, वन टू थ्री फोर, ठीक है। आप इसको इधर भी ले जा सकते हैं, लास्ट में इधर भी ले जा सकते हैं, लेकिन हम डेमो दिखा रहे हैं सिर्फ ये ये ये। अगर आप चार पुली का सेटअप बनाना चाहते हैं तो इसका बड़ा आसान तरीका है। हमें ड्राइव पुली के चक्कर पहले सेट करने होते हैं, ये आपको पहले भी बता चुका हूँ, पहले वाले डेमो में, इसमें ही बता रहा हूँ। मान लीजिए ये हमारे एक हज़ार चक्कर हैं किसी मोटर के, इंजन के या किसी भी चीज़ के, मान लीजिए एक हज़ार चक्कर है हमारे, आठ की पुली हो गई। अगर हम इसको आठ से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये सीधा सीधा आठ हज़ार हो जाता है, आठ हज़ार, ठीक है। ये पहली पुली की बात कर रहे हैं फ्रेंड्स। अब सामने वाली जो पुली, ये काउंटर शाफ्ट है, ये शाफ्ट लगी हुई है, ये पुली है मान लेते हैं, ये बीस इंच की है, ये छब्बीस इंच की है, ये हमने बारह इंच की मानी है। एग्जाम्पल तौर पर समझाने की कोशिश कर रहे हैं, वो साइज़ कोई भी हो सकता है, उसमें कोई फ़र्क नहीं होता। तो जैसे आठ हज़ार है ये, तो हम आठ हज़ार को सीधा सीधा डिवाइड कर देंगे बीस से, ठीक है जी। अब बीस से करते के साथ हमारा आंसर आएगा, मान लीजिए हम आठ हज़ार को डिवाइड करते हैं बीस इंच से, तो हमारा सीधा सीधा आ जाएगा चार सौ। यानी कि अगर ये इतना <coughs> एक हज़ार घूमती है और आठ इंच की पुली है तो ये चक्कर लगेंगे इसके चार सौ, ठीक है। अब ये चार सौ, क्योंकि ये ये जो घूम रहा है पूरा चार सौ घूम रहा है फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये 400 की गति से ये पुली भी घूमेगी और ये भी घूमेगी तीसरे नंबर की। अब हमें चक्कर इसके निकालने हैं बारह नंबर वाले के कि ये कितनी घूमने वाली है, आप आसानी से देख सकते हैं। अब फ्रेंड्स, इसको समझने के लिए हमें, क्योंकि ये 400 जो चक्कर हैं, ये 400 चक्कर यहाँ लिख लेते हैं हम एक मिनट के लिए आपको समझाने के लिए। अब इसको हम 26 से करेंगे मल्टीप्लाई, ठीक है। <coughs> इसमें हम कैलकुलेटर पे कर देते हैं, सॉरी कैलकुलेटर पे करते हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं हम 26 से, तो ये आंसर आ जाता है दस हज़ार चार सौ। अब फ्रेंड्स, हम दस हज़ार चार सौ को डिवाइड करेंगे बारह से। हम बारह से करने के बाद हमारा करीब, ये पॉइंटों में है, पॉइंटों का हम जिक्र नहीं करेंगे, देखिए हम सिर्फ ये चक्कर दिखाने की कोशिश करेंगे। तो इसके चक्कर हमारे अगर हम इसको करते हैं तो आठ सौ छियासठ हमारे ये चक्कर बैठते हैं। ये हमने पूरा डेमो आपको चार पुलियों का दिखाया। अगर ये एक हज़ार की गति से ये पुली चलती है तो यहाँ आठ सौ छियासठ चक्कर आएंगे। अब साइज़ कुछ भी हो सकता है, आप जैसा आप समझें। सिर्फ हमें समझाने का हमने एग्जाम्पल तौर पे एक डेमो बनाया था। शायद वीडियो अगर आपको बहुत अच्छी लगी हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद।